नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Gaadi Start की एक और नई वीडियो में। तो गाइस, अगर आप भी इस साल new Bajaj Pulsar NS 125 को परचेज करने का सोच रहे हो, बट आपका इतना बजट नहीं है कि आप इस बाइक को कैश पर परचेज कर सको, तो गाइस आज की वीडियो आपके लिए होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको ये जानकारी पूरी डिटेल में देने वाला हूँ कि आप इस बाइक के लिए कितने कम से कम Downpayment कर सकते हो और फिर वो Downpayment करने के बाद आपको कितनी आपको हर महीने की ईएमआई इस बाइक की भरनी पड़ेगी। तो गाइस आज की वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो अगर आप हमारे चैनल Gaadi Start में पहली बार हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो यार चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये हमारे सामने only Bajaj Pulsar NS 125 और यहाँ पर जो बाइक की लुक्स है वो दोस्तों यहाँ पर काफी बढ़िया हो चुकी है। बाकी इस साल ये वाली जो बाइक है वो हमें देखने को मिलती है चार कलर में और यहाँ पर चारों कलर की जो लुक है वो गाइस हमें काफी बढ़िया यहाँ पर देखने को मिलती है। तो चलिए बात करते हैं कि यार कैसे में बाइक यहाँ पर लुक्स देखने को मिलते हैं। तो बात करते हैं बाइक के फ्रंट लुक के बारे में। तो गाइस हमें कुछ ऐसे यहाँ पर बाइक की फ्रंट लुक देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आपको बाइक में इस बार न्यूली डिजाइन एलईडी हेडलाइट आपको देखने को मिलती है, इसका दोस्तों लुक यहाँ पर काफी बढ़िया है। और बात करते हैं बाइक की साइड प्रोफाइल के बारे में, तो गाइस कुछ ऐसी यहाँ पर बाइक की साइड प्रोफाइल है। इसके अलावा अगर बात करते हैं बाइक की रेयर लुक के बारे में, तो हमें कुछ ऐसी यहाँ पर बाइक की रेयर लुक देखने को मिल जाती है। और बात करते हैं बाइक के कंसोल के बारे में, तो गाइस कुछ ऐसा यहाँ पर न्यूली डिजाइन कंसोल बाइक में दिया हुआ है। इसके अलावा अगर बात की जाए इस बाइक के इंजन के बारे में, तो यहाँ पर इस बाइक में दिया हुआ है 124.5 cc single cylinder four stroke four valve air cooled engine और ये इंजन प्रोड्यूस करता है 11.9 पीएस के आसपास की मैक्सिमम पावर और आपको इस बाइक से 11 न्यूटन मीटर के आसपास का मैक्सिमम टॉर्क यहाँ आपको देखने को मिल जाता है। बाकी इस बाइक में दिया हुआ है फाइव स्पीड गियरबॉक्स और बात करते हैं बाइक से मिलने वाली माइलेज की, तो ना आपको इस बाइक से 50 से लेकर 55 किलोमीटर पर लीटर का जो माइलेज है वो आपको देखने को मिल जाती है और 110 किलोमीटर पर आवर के आसपास की इस बाइक की टॉप स्पीड है। इसके अलावा अगर बात करते हैं इस बाइक के डिटेल on road price के बारे में, तो शुरुआत की जाए इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस से, तो ना इस बाइक का फिलहाल अभी एक लाख चार सौ रुपए के आसपास का भी एक्स शोरूम प्राइस चल रहा है दिल्ली में। और बात करते हैं इस बाइक के आरटीओ टैक्स के बारे में, तो गाइस अगर आप ये वाली बाइक परचेस करते हो ना तो आपको नौ हजार रुपए के आसपास का आरटीओ टैक्स पे करना पड़ेगा, जो कि दोस्तों इंडिया की हर एक स्टेट में यहाँ पर अलग अलग है। और बात करते हैं इस बाइक के लिए इंश्योरेंस चार्ज के बारे में, तो आपको इस बाइक के लिए अप्रोक्सीमेटली आठ हजार के आसपास का इंश्योरेंस चार्ज पे करना पड़ेगा, जिसमें आपका एक साल के लिए रहेगा जीरो डेप इंश्योरेंस और आपका पांच साल के लिए पर रहने वाला है थर्ड पार्टी इंश्योरेंस। और यहाँ पर दोस्तों बात करें अदर चार्ज के बारे में, तो आपको हजार रुपए के आसपास का अदर चार्ज यहाँ पर पे करना पड़ सकता है, जिसमें दोस्तों यहाँ पर आ जाता है नंबर प्लेट चार्ज का उसेस और यहाँ पर एक दो और यहाँ पर चार्ज आ जाते हैं। तो ये सब मिलाकर जो बजाज पल्सर N one twenty five है उसका यहाँ पर on road price बनता है एक लाख अठारह हजार चार सौ बाईस रुपए के आसपास। बाकी दोस्तों इंडिया की हर स्टेट में जो इस बाइक का on road price है वो यहाँ पर अलग अलग रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर इंडिया की हर स्टेट में जो रोड टैक्स है वो यहाँ पर अलग अलग है। इसके अलावा गाइस अगर आप इस साल इस बाइक को प्लान कर रहे हो लोन पर परचेस करने का ना, तो आप इस बाइक के लिए कम से कम कर सकते हो बीस हजार की Downpayment. अगर आप इतनी Downpayment कर देते हो तो आपकी जो हर महीने की किस्त है वो दोस्तों यहाँ पर बनेगी चार हजार नौ सौ पचास रुपए और ये किस्त आपको अगले चौबीस महीने तक इस बाइक की पे करनी पड़ेगी। और बात करते हैं सेकंड ईएमआई प्लान के बारे में, तो वहां पर आप इस बाइक के लिए कर सकते हैं तीस हजार की Downpayment. अगर आप इतनी Downpayment कर देते हैं तो आपको जो हर महीने की ईएमआई है वो दोस्तों पर बनेगी चार हज़ार चार सौ रुपए और ये ईएमआई आपको अगले चौबीस महीने तक इस बाइक की पे करनी पड़ेगी। और बात करते हैं लास्ट ईएमआई प्लान के बारे में तो वहाँ पर आप इस बाइक के लिए कर सकते हैं पचास हज़ार की Downpayment और जो आपकी पर मंथ की ईएमआई है वो दोस्तों यहाँ पर बनने वाली है चार हज़ार चार सौ रुपए के आसपास। और ये ईएमआई आपको अगले अठारह महीने तक आपको इस बाइक की वाली ईएमआई पे आपको करनी है। और आज की वीडियो में जो मैंने आपको पर मंथ ईएमआई बताई है ना, वो दोस्तों यहाँ पर वेरी कर सकती है और वो डिपेंड करता है कि आपको लोन किस रेट ऑफ़ इंटरेस्ट पर आपको मिला। बाकी आज की वीडियो में मैंने यहाँ पर टेन परसेंट के आसपास का रेट ऑफ़ इंटरेस्ट यहाँ पर लिया हुआ है और आपको इतने रेट ऑफ़ इंटरेस्ट पर इस बाइक का जो लोन है वो आसानी से मिल जाएगा। पर शर्त यह है कि आपका सिबिल स्कोर दोस्तों काफ़ी अच्छा होना चाहिए और आपको जो हर महीने की सैलरी है वो दस से पंद्रह हज़ार आपके अकाउंट में ही आनी चाहिए। अगर दोस्तों आपका ये सब है ना तो आपका इस बाइक के लिए जो लोन है वो आसानी से हो जाएगा। बाकी आप में से कौन कौन इस साल इस बाइक को लोन पर परचेज करने का सोच रहा है तो ये आप हमें प्लीज़ कमेंट करके शेयर कीजिएगा। और गाइस अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल Gaadi Start को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।